नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुनील और एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल MUNIL SIR की CLASSES में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Class 11th के हिंदी का जो सिक्स्थ लेसन है meri Viyatnam yatra, उसके Objective Questions को। इससे पहले के जितने भी लेसन हैं सारे के Objective Questions, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस और समरी का वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है। अगर आप लोग उसे भी देखना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, आप उसे भी देख सकते हैं। तो चलिए आइए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी कोई नई वीडियो इस पर अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, meri Viyatnam yatra शीर्षक पाठ के लेखक कौन है? तो दोस्तों ये पाठ जो है ये लिखा गया है हमारे राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री भोला पासवान शास्त्री के द्वारा, तो जो कि दिया हुआ है ऑप्शन बी में, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा भोला पासवान शास्त्री। आपसे बता दें कि ये भोला पासवान शास्त्री हमारे राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके हैं और एक बार दो बार नहीं बल्कि ये तीन बार इन्होंने मुख्यमंत्री के तौर पर राज्य का बागडोर संभाला था। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, meri Viyatnam yatra शीर्षक पाठ साहित्य की कौन सी विधा है? तो देखिए ये जो पाठ है ये यात्रा वृत्तांत है। जब भोला पासवान शास्त्री वियतनाम की यात्रा पर जाते हैं तो वो रास्ते में क्या देखते हैं, वहाँ पर पहुंचकर क्या-क्या करते हैं, किनसे मिलते हैं, ये सारे चीज़ का वर्णन इसमें किया गया है। तो ये है आपका यात्रा वृत्तांत, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। थ्री में आपसे पूछा गया है लेखक भोला पासवान शास्त्री किस प्रदेश के मुख्यमंत्री थे? तो ये जो थे बिहार के मुख्यमंत्री थे, यानी अपने राज्य के ही थे। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा बिहार। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर फोर, भोला पासवान शास्त्री ने बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में कितने बार कार्यभार संभाला था? तो जैसा कि मैंने आप लोगों को अभी-अभी बताया कि ये हमारे राज्य के मुख्यमंत्री के तौर पर तीन बार, उम, राज्य का बागडोर संभाल चुके हैं, यानी तीन बार ये मुख्यमंत्री रह चुके हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तीन बार। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, भोला पासवान शास्त्री का जन्म कब हुआ था? तो देखिए भोला पासवान शास्त्री जी का जन्म हुआ था नाइनटीन हंड्रेड फोर्टीन में, यानी कि उन्नीस सौ चौदह में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौदह। नेक्स्ट है भोला पासवान शास्त्री का निधन कब हुआ था? तो इनका निधन हुआ था उन्नीस सौ चौरासी में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है आपका, भोला पासवान शास्त्री को किस चीज़ में गहरी निष्ठा थी? तो देखिए, भोला पासवान शास्त्री मुख्यमंत्री थे, यानी एक राजनेता थे, और नेताओं को लोकतंत्र में विश्वास होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लोकतंत्र, ऑप्शन ए लोकतंत्र। बाकी आपका राजतंत्र, तानाशाही, समाजवाद, ये सब आंसर नहीं होगा। क्या होगा आंसर? लोकतंत्र। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर एट। एट में आपसे पूछा गया है, भोला पासवान शास्त्री के पिताजी का नाम क्या था? तो देखिए, इनके पिता का नाम धूसर पासवान है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भोला पासवान शास्त्री के पिताजी का नाम था धूसर पासवान। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान लेखक ने कितने महीनों तक कारावास में बिताया था? तो देखिए, जब 1942 यानी कि 1942 में जब भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था अपने देश में आज़ादी के लिए, तो उस समय ये भी भारत छोड़ो आंदोलन में हिस्सा लिए थे, यानी कि ये एक स्वतंत्रता सेनानी भी थे। और भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इन्होंने 21 माह तक जेल में बिताया था। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा 21 माह। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर दस। दस में पूछा गया है, राष्ट्र संदेश पत्रिका का संपादन डैश ने किया था। तो राष्ट्र संदेश जो पत्रिका है इसका संपादन भोला पासवान ने ही किया था, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Bhola Paswan Shastri. Next है आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह में आपसे पूछा गया है, उन्नीस सौ बावन की आम चुनाव में लेखक भोला राम पासवान शास्त्री किस क्षेत्र से चुनाव में निर्वाचित हुए थे? Option A Dhamdaha Kodha, option B Hajipur, option C Mahua, option D Vaishali. तो ये चुनाव से निर्वाचित हुए थे, यानी चुनाव इन्होंने लड़ा था उन्नीस सौ बावन के आम चुनाव में धमदाहा कोढ़ा से। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, लेखक भोला पासवान शास्त्री वियतनाम की किस नेता से काफ़ी प्रभावित थे? तो देखिए, ये जो लेखक भोला पासवान शास्त्री है वियतनाम जाते हैं, एक हो ची मिन्ह है नाम के वियतनाम के नेता थे, आप लोगों ने टेंथ क्लास में हिस्ट्री में पढ़ा होगा। तो हो ची मिन्ह की मृत्यु हो जाती है तो उसी के अवसर पर ये जाते हैं उनको श्रद्धांजलि देने। तो सिंपल सी बात है कि उनको श्रद्धांजलि दे देने जाते हैं, यानी उनसे काफ़ी ये प्रभावित थे। यानी किस नेता से प्रभावित थे ये? तो वियतनाम के जो हो ची मिन्ह थे उनसे काफ़ी प्रभावित थे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बगल में आप हो ची मिन्ह जी का तस्वीर भी देख सकते हैं।
नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर तेरह, भोला पासवान शास्त्री अपनी पहली विदेश यात्रा के दौरान किस देश में गए थे? तो देखिए वियतनाम यात्रा गए थे, वियतनाम पर गए थे, लेकिन वियतनाम से पहले वे मॉरिशस जा चुके थे, तो उनकी पहली विदेश यात्रा जो थी वो मॉरिशस थी। तो इसका राइट आंसर मॉरिशस होगा, वियतनाम नहीं होगा। आप इसे याद रखेंगे, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह में आपसे पूछा गया है लेखक ने वियतनाम में कितने दिन बिताए? तो जब वो वियतनाम जाते हैं तो वहाँ ये करीब दस दिन रहते हैं, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, दस दिन। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, विदेश यात्रा के दौरान शास्त्री जी का प्रबंध किस होटल में किया गया था? यानी आपको होटल का नाम बताना है। तो आप जब पाठ पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जिस होटल में रुके थे उस होटल का नाम था होटल ओरिएंट। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे है आपका क्वेश्चन नंबर सोलह, शास्त्री जी को तीसरे <coughs> शास्त्री जी को तीसरे मंजिल पर कितने नंबर का कमरा मिला था? तो उन्हें दो सौ इक्यावन नंबर का कमरा मिला था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, रेड रिवर डैश की मशहूर नदी है, यानी रेड रिवर नदी जो है वो किस देश की नदी है? तो ये वियतनाम में आता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका हुआ सेन का अर्थ क्या होता है? तो देखिए हुआ सेन का अर्थ होता है कमल का फूल। वियतनाम में दो चीज़ें काफ़ी प्रसिद्ध है, एक हो ची मिन्ह और एक है हुआ सेन। हुआ सेन का अर्थ होता है कमल का फूल। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उन्नीस में आपसे पूछा गया है हो ची मिन्ह का पार्थिव शरीर कहाँ रखा गया था? तो देखिए हो ची मिन्ह का पार्थिव शरीर यानी जो मरने के बाद जो शव होता है, लाश होता है, वो कहाँ रखा गया था? तो वो रखा गया था हो ची मिन्ह मसोलियम में। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, हो ची मिन्ह मसोलियम। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही था। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आप चाहते हैं कि इसका पीडीएफ डाउनलोड करें तो आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।